नमस्कार, kumar astro science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वर्ष 2024 में गृह प्रवेश करने के शुभ मुहूर्त, शुभ तारीखें और शुभ नक्षत्र के विषय में। जब भी आप अपने घर के अंदर शुभ गृह प्रवेश करें तो यहाँ पर कुछ बातों का विशेष तौर से ध्यान रखना चाहिए। जो ग्रही है, जो व्यक्ति घर के अंदर प्रवेश करने जा रहा है, वह सबसे पहले अपने घर की साफ सफाई करवा करके घर की संभव हो तो धुलाई करवा ले। उसके बाद वहाँ पर पवित्र नदियों का जल से सिंचन करवा ले। उसके बाद किसी योग्य ब्राह्मण को बुलवा करके घर के अंदर नवग्रह पूजन, Vastu पूजन और कुल देवता पूजन के साथ साथ अपने इष्ट देवता, कुल देवता, ग्राम देवता का पूजन कराकर ही गृह प्रवेश करें। इसके साथ साथ अगर आप अधूरे बने हुए घर में, जो घर अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसके अंदर कार्य अभी शेष है, गृह प्रवेश करते हैं तो यह Vastu की दृष्टि से बहुत अनुचित बताया गया है। Vastu की दृष्टि के अनुसार ऐसे घर के अंदर जो अधूरा हो गृह प्रवेश नहीं करना चाहिए। गृह प्रवेश तभी करना चाहिए जब आपका घर पूर्ण रूप से बन कर के तैयार हो गया हो। और अब मैं आपको कुछ तारीखें, कुछ तिथियां बताता हूं, उन्हें आप नोट कर सकते हैं और उन तिथियों में, तारीखों में और उन शुभ मुहूर्त के समय में आप गृह प्रवेश करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं JANUARY 2024 के विषय में। JANUARY 2024 में बुधवार का दिन प्रातः सात बजकर चौदह मिनट से दोपहर के दो बजकर छियालीस मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। फरवरी 2024 में गृह प्रवेश करने की शुभ तारीखें, शुभ मुहूर्त का समय, शुभ नक्षत्र 12 फरवरी 2024 सोमवार का दिन दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट से साय पाँच बजकर चवालीस मिनट तक उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 14 फरवरी 2024 बुधवार का दिन प्रातः सात बजकर एक मिनट से प्रातः के दस बजकर तिरालीस मिनट तक रेवती नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 19 फरवरी 2024 प्रातः सोमवार का दिन प्रातः छः बजकर सत्तावन मिनट से प्रातः के दस बजकर तैंतीस मिनट तक मृगशिरा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 26 फरवरी 2024 सोमवार का दिन प्रातः छः बजकर पचास मिनट से 27 फरवरी 2024 की प्रातः चार बजकर इकतीस मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 28 फरवरी 2024 बुधवार का दिन प्रातः चार बजकर अट्ठारह मिनट से उनतीस फरवरी 2024 की प्रातः छः बजकर सैंतालीस मिनट तक चित्रा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। उनतीस फरवरी 2024 की प्रातः गुरुवार का दिन प्रातः छः बजकर सैंतालीस मिनट से प्रातः के दस बजकर बाईस मिनट तक चित्रा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। मार्च 2024 में गृह प्रवेश करने की शुभ तारीखें और शुभ मुहूर्त 2 मार्च 2024 शनिवार का दिन दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट से तीन मार्च 2024 की प्रातः छः बजकर चवालीस मिनट तक अनुराधा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 6 मार्च 2024 बुधवार का दिन दोपहर में दो बजकर बावन मिनट से सात मार्च 2024 की प्रातः दो बजकर बावन मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 11 मार्च 2024 सोमवार का दिन प्रातः दस बजकर चवालीस मिनट से 12 मार्च 2024 की प्रातः छः बजकर चौंतीस मिनट तक उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र और रेवती नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 15 मार्च 2024 शुक्रवार का दिन रात्रि में दस बजकर नौ मिनट से 16 मार्च 2024 की प्रातः दस बजकर नौ मिनट तक रोहिणी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा।
16 मार्च 2024 शनिवार का दिन प्रातः छः बजकर उनतीस मिनट से रात्रि में नौ बजकर अड़तीस मिनट तक रोहिणी और मृगशिरा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 27 मार्च 2024 बुधवार का दिन प्रातः छः बजकर सत्रह मिनट से साय चार बजकर सोलह मिनट तक चित्रा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 29 मार्च 2024 शुक्रवार का दिन रात्रि में आठ बजकर छत्तीस मिनट से 30 मार्च 2024 की प्रातः छः बजकर तेरह मिनट तक अनुराधा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 30 मार्च 2024 शनिवार का दिन प्रातः छः बजकर तेरह मिनट से रात्रि के नौ बजकर तेरह मिनट तक अनुराधा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। अप्रैल 2024 में गृह प्रवेश करने की जो तारीख है 3 अप्रैल 2024 बुधवार का दिन साय छः बजकर उनतीस मिनट से रात्रि में नौ बजकर सैंतालीस मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर माह में गृह प्रवेश करना शुभ नहीं माना जाता है और ना ही इस समय के कोई गृह प्रवेश के मुहूर्त हैं। नवंबर 2024 में गृह प्रवेश करने के शुभ तारीखें, शुभ मुहूर्त और नक्षत्र 2 नवंबर 2024 शनिवार का दिन प्रातः पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से 3 नवंबर 2024 की प्रातः छः बजकर पैंतीस मिनट तक अनुराधा और विशाखा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 4 नवंबर 2024 सोमवार का दिन प्रातः छः बजकर पैंतीस मिनट से प्रातः के आठ बजकर चार मिनट तक अनुराधा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 7 नवंबर 2024 गुरुवार का दिन रात्रि में बारह बजकर चौंतीस मिनट से आठ नवंबर 2024 की प्रातः छः बजकर अड़तीस मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। आठ नवंबर 2024 शुक्रवार का दिन प्रातः छः बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर के बारह बजकर तीन मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। तेरह नवंबर 2024 बुधवार का दिन दोपहर में एक बजकर एक मिनट से चौदह नवंबर 2024 की रात्रि में तीन बजकर ग्यारह मिनट तक रेवती नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 16 नवंबर 2024 शनिवार का दिन साय सात बजकर अट्ठाईस मिनट से सत्रह नवंबर 2024 की प्रातः छः बजकर पैंतालीस मिनट तक रोहिणी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 18 नवंबर 2024 सोमवार का दिन प्रातः छः बजकर छियालीस मिनट से दोपहर के तीन बजकर उनचास मिनट तक मृगशिरा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 25 नवंबर 2024 सोमवार का दिन प्रातः छः बजकर बावन मिनट से 26 नवंबर 2024 की रात्रि में एक बजकर चौबीस मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। दिसंबर 2024 में गृह प्रवेश करने की शुभ तारीखें, शुभ मुहूर्त और शुभ समय और शुभ नक्षत्र। 5 दिसंबर 2024 गुरुवार का दिन दोपहर में बारह बजकर उनचास मिनट से साय पाँच बजकर छब्बीस मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 11 दिसंबर 2024 बुधवार का दिन प्रातः सात बजकर चार मिनट से ग्यारह प्रातः के ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रेवती नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 21 DECEMBER 2024 शनिवार का दिन प्रातः छः बजकर चौदह मिनट से 22 DECEMBER 2024 की प्रातः सात बजकर दस मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। 25 DECEMBER 2024 बुधवार का दिन प्रातः सात बजकर बारह मिनट से DECEMBER दोपहर को तीन बजकर बाईस मिनट तक चित्रा नक्षत्र में गृह प्रवेश करना शुभ रहेगा। मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बनाने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।